हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RPF constable व एसआई एग्जाम 2024 के लिए जनरल साइंस यानी सामान्य विज्ञान के तीसरे पार्ट यानी कि बायोलॉजी जीव विज्ञान को पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। दोस्तों, जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी की बात की जाए तो इसका आपके एग्जाम में अच्छा खासा वेटेज है। 15 से 20 क्वेश्चन तक आपके इस टॉपिक से पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, ये हमारा बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान का मैराथन वीडियो होने वाला है, जिसमें हम लोग जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी को पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। दोस्तों, जीव विज्ञान के टॉपिक को हमारे द्वारा टोटल पाँच सेट में रेडी किया गया है, जिसको एक ही वीडियो में हम लोग पूरी तरह से कवर करेंगे। ध्यान रखें दोस्तों, जितने भी ट्रेंड्स है यहाँ पे हम क्वेश्चंस को आपको अपडेट करवाएंगे, आप हर तरह से प्रिपेयर रहेंगे ताकि जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी के टॉपिक से आप अपने एग्जाम्स में अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग जनरल साइंस यानी सामान्य विज्ञान के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान को पूरी तरह से कवर करना शुरू करते हैं। थोड़ा सा बेसिक बात करते हैं दोस्तों हम लोग। दोस्तों, जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत समस्त सजीवों अर्थात जीवधारियों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। बायोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1801 में लैमार्क जो कि फ्रांस के रहने वाले थे और टेविरेनस जो कि जर्मनी के रहने वाले थे, इन्होंने किया था। दोस्तों, यहाँ पे हम आपको मैराथन वीडियो के जरिए जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी को ए टू जेड आपको कवर करवा रहे हैं, आप पूरी तरह से इसको अपडेट रखेंगे। अगला पॉइंट है हमारा, जीव विज्ञान को विज्ञान की एक शाखा के रूप में स्थापित करने के कारण अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक यानी कि फादर ऑफ बायोलॉजी कहा जाता है। अरस्तु को जंतु विज्ञान का जनक यानी कि फादर ऑफ जूलॉजी भी कहा जाता है। उन्होंने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया एलिमेनियम में लगभग 500 जंतुओं का वर्णन किया है। ये अलग अलग ट्रेंड से दोस्तों डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, वो कंटिन्यू रिपीट होते रहते हैं, ध्यान दीजिएगा। जिस ट्रेंड से आपके फैक्ट को क्लियर किया जा सकता है, हर ट्रेंड को दोस्तों हम यहाँ पे प्रयास करके आपको ये वीडियो कंप्लीट देने वाले हैं। अगला पॉइंट है आपका, थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का जनक यानी कि फादर ऑफ बॉटनी कहा जाता है, जिन्होंने हिस्टोरिया प्लेटेरियम नामक पुस्तक लिखी है। पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। अब जीव विज्ञान के दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण जनक हैं, इनको आप वन लाइनर में पूरी तरह से कंप्लीट कीजिए। देखिएगा जीव विज्ञान के प्रमुख जनक। पहला पॉइंट हमारा, आधुनिक वर्गीकरण का पिता तो लीनियस को कहा जाता है। नेक्स्ट, आनुवंशिकी का जनक मोस्ट इंपॉर्टेंट जॉन मेंडल को माना जाता है। अगला है आपका द्विनाम पद्धति का जनक, मोस्ट इंपॉर्टेंट एक वंश का जात एक दोस्तों उनके नाम के उन्होंने निकाला था, आप लोग जानते हैं। तो द्विनाम जो पद्धति का जनक है दोस्तों ये भी लीनियस को माना जाता है। नेक्स्ट, हरित क्रांति का जनक दोस्तों डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग को माना जाता है। अगला है हमारा भारत में हरित क्रांति के जनक तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन है। नेक्स्ट, श्वेत क्रांति का जनक डॉक्टर वर्गीस कुरियन को माना जाता है। अगला है भारतीय पारिस्थितिकी का जनक तो रामदेव मिश्रा को माना जाता है। नेक्स्ट, भारतीय जीवाश्म विज्ञान का जनक बीरबल साहनी को माना जाता है। नेक्स्ट, टीकाकरण का जनक एडवर्ड जेनर को माना जाता है और जीवाणु विज्ञान का जनक ल्यूवेन हाक को माना जाता है। इतना आप लोग पूरी तरह से कंप्लीट रखेंगे। अब आगे बढ़िएगा दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक आपका क्या है, जीव विज्ञान की शाखाएं। मोस्ट और आपका सुपर टॉपिक है, ध्यान रखेंगे। ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी डायरेक्टली पूछा जाता है दोस्तों। मोर्फोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है, फाइकोलॉजी में किसका किया जाता है, शैवालों का किसमें किया जाता है, रेशम कीट पालन का किसमें किया जाता है। तो सब कुछ जितने आपके एग्जाम के लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, सब कुछ पूरी तरह से आपके सामने है, देखिएगा आप लोग कॉन्स्टेंट होकर। पहला पॉइंट है कोशिका विज्ञान मोस्ट इंपॉर्टेंट यानी कि सेल बायोलॉजी। तो इसके अंतर्गत दोस्तों कोशिकाओं का बहुमुखी अध्ययन किया जाता है। अगला है आपका आकारिकी यानी कि मॉर्फोलॉजी की बात की जाए तो इसमें जीवों की आकृति एवं संरचना का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी यानी कि इकोलॉजी, जिसमें जीवों एवं वातावरण के बीच संबंधों का अध्ययन किया जाता है। फिर है दोस्तों आपका आनुवंशिकी यानी कि जेनेटिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये दोस्तों जीवों में पाई जाने वाली समानता, विभिन्नता एवं आनुवंशिकता का अध्ययन किया जाता है। किसके अंतर्गत? आनुवंशिकी के अंतर्गत। नेक्स्ट एपीकल्चर आपका मोस्ट रहता ही है, इसमें मधुमक्खियों के पालन का अध्ययन किया जाता है। व सेरीकल्चर में दोस्तों रेशम के कीड़ों के पालन एवं रेशम निकालने की विधि का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका पिसीकल्चर, जिसमें मछली पालन का अध्ययन किया जाता है। अगला है आपका माइकोलॉजी मोस्ट वन, जिसमें कौकों यानी फंगी का अध्ययन किया जाता है। और इसी के साथ है दोस्तों फाइकोलॉजी, जिसमें शैवाल यानी कि एलिजी का अध्ययन किया जाता है। अगला है दोस्तों हमारा डेंड्रोलॉजी मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसमें वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन है। किसका? वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन है। नेक्स्ट पुष्प विज्ञान एंथोलॉजी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसमें पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। दोनों ट्रेंड से आप लोग ध्यान रखेंगे, पुष्पों का अध्ययन किसने किया आता है डायरेक्टली पूछा जा सकता है, तो एंथोलॉजी में किया जाता है। या एंथोलॉजी यानी पुष्प विज्ञान क्या है दोस्तों, तो इसमें पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। दोनों ट्रेंड से आप लोग क्वेश्चन को अपडेट रखेंगे। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्या है दोस्तों हमारा आर्निथोलॉजी मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसमें पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। फिर है दोस्तों कार्डियोलॉजी, जिसमें हृदय की संरचना एवं कार्य का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है न्यूरोलॉजी मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसमें तंत्रिका तंत्र की संरचना एवं कार्य का अध्ययन किया जाता है। फिर है दोस्तों सेरोलॉजी, जिसमें एंटीबॉडी एंटीजन का अध्ययन किया जाता है। फिर है दोस्तों सारोलॉजी, जिसमें छिपकलियों का अध्ययन किया जाता है। अगला आपका पेडोलॉजी, जिसमें विभिन्न तरह के मृदाओं यानी कि सॉइल्स का अध्ययन किया जाता है। और लास्ट है यहाँ से आपका आफियोलॉजी, जिसमें सर्प विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। सब कुछ पूरी तरह से आप प्रिपेयर रखेंगे। साइंस का स्पेशल पीडीएफ यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का भी हमारे द्वारा पूरी तरह से क्लियर कर लिया गया, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ पे पीडीएफ के बारे में बात होगी, पुनः हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ेंगे। ध्यान देंगे एसएससी ऑल एग्जाम्स और रेलवे ऑल एग्जाम्स का दोस्तों ऑल इन वन यानी कि कंबाइंड पीडीएफ हमारे द्वारा काफ़ी ब्रॉड में दोस्तों रेडी किया गया है, जो कि बिल्कुल नया वर्जन है। इसमें दोस्तों आपके क्वेश्चंस के पूरे वेटेज को, उनके लेवल को और उनके ट्रेंड को देखकर ये पीडीएफ तैयार किया गया है। इसमें दोस्तों आपका पूरा साइंस यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का स्पेशल पीडीएफ आपका आएगा, पूरा आपका जीके का यानी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और आपका पूरा मिससेलेनियस का भी स्पेशल पीडीएफ आएगा और पूरा आपका दोस्तों current affairs का भी स्पेशल पीडीएफ आएगा। कई वैकेंसीज आप लगी हैं दोस्तों, इनमें से आप एसएससी में बात की जाए तो आपका सबसे पहले सीजीएल है, एमटीएस है, उसके बाद में जीडी भी लग चुकी है, RPF Constable ऐसा एग्जाम लगाइए, एलपी है, टेक्नीशियन, एनटीपीसी गुरु। इनमें से किसी भी वैकेंसी में दोस्तों अगर आप अच्छी फाइट करना चाहते हैं तो आप इस पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं। हंड्रेड रुपीज़ केवल इसकी पेड फीस है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चंस की ओर। अब यहाँ देखिए दोस्तों, वन लाइनर क्वेश्चंस के माध्यम से बहुत सारे क्वेश्चंस को एक साथ कवर किया गया है। हर क्वेश्चंस को आप लोग पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा, आधुनिक वर्गीकरण के पिता कौन है? तो कैरोलस लीनियस है। नेक्स्ट, लीनियस ने जीवधारियों को कितने भागों में बांटा है? तो दो वर्गों में बांटा, एक वंश में, एक जात में। नेक्स्ट, सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना कहलाता है तो सर्पेटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट, श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन को कहा जाता है। अगला, भारतीय जीवाश्म विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो बीरबल साहनी को। हर ट्रेंड से यहाँ पे क्वेश्चन मेंशन करवा दिए हैं दोस्तों, ताकि अगर आप इसको अच्छे से रिवाइज रखते हैं, किसी भी ट्रेंड से क्वेश्चन आए आपके क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो सकें। आगे बढ़िएगा, जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है दोस्तों? तो आनुवंशिकता और विवरण का। नेक्स्ट, पत्तियों का हरा रंग प्रदान करता है तो क्लोरोप्लास्ट है। नेक्स्ट, कोशिका भित्ति कहाँ पाई जाती है? तो पादप कोशिका में। अगला है, कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो रॉबर्ट हुक ने। और जीवन की मूलभूत इकाई यानी कि यूनिट क्या है दोस्तों? तो भी कोशिका है। ध्यान रखेंगे आप लोग। ऐसे क्वेश्चन है जो कि आपको सभी वनडे एग्जाम्स में दोस्तों इजीली देखने को मिलते होंगे। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है आपका, केला किस विटामिन का एक अच्छा स्रोत है? तो विटामिन बी का। नेक्स्ट, भोजन से प्राप्त ऊर्जा को कैसे मापा जाता है? तो कैलोरी में। अगला है, यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो यकृत में। और किडनी की संरचनात्मक इकाई क्या है दोस्तों? तो नेफ्रॉन है। नेक्स्ट, मानव शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहते हैं तो डायलिसिस कहा जाता है। अगला है, कौन से रोग के उपचार में डायलिसिस किया जाता है? तो गुर्दे की खराबी में। अगला, मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो यूरोक्रोम के। नेक्स्ट, यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक किया जाता है? तो गुर्दा के द्वारा। और डायलिसिस किससे संबंधित है दोस्तों? तो ये वृक्क से है। हर क्वेश्चन को पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। ये आपकी दोस्तों जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी की मैराथन वीडियो है, जिसमें हम लोग बायो को पूरी तरह से क्लियर करेंगे। आगे बढ़ेगा, क्वेश्चन है हमारा, हमारे पेशियों में किस अम्ल के कारण पीड़ा होती है? तो लैक्टिक अम्ल के कारण। नेक्स्ट, मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी कहाँ पाई जाती है? जांघ में। अगला, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कहाँ होती है? तो स्टेपीज में। देखिए जो टॉपिक उठाया गया वहीं पे क्लियर किया जा रहा है। नेक्स्ट, हमारे शरीर की लघुत्तम हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो कान में। नेक्स्ट, मानव की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? तो बाईस। नेक्स्ट, मानव के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो बारह। अगला, मानव शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है? तो जबड़े में। नेक्स्ट, मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो जांघ की हड्डी है। अगला, टिबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? टांग में। और मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो फीमर है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या लगता है दोस्तों, देखेंगे किस ट्रेंड से है। पहले डैश डैश करके दिया गया है, आनुवंशिक सामग्री के वाहक हैं तो जीन है, यानी कि जीन जो है ये आनुवंशिक सामग्री का वाहक है। नेक्स्ट, यौन प्रजनन में माता पिता का योगदान होता है तो अपने जीन का आधा हिस्सा। नेक्स्ट, गुणसूत्र किससे संबंधित है तो आनुवंशिक लक्षणों के संचारण से। अगला है, एक सामान्य मानव कोश मानव शरीर कोशिका में क्रोमोसोम होती है तो टोटल 46। नेक्स्ट, बच्चे का लिंग किससे निर्धारित होता है दोस्तों तो गुणसूत्र से। नेक्स्ट, मानव शरीर की कोशिकाओं में डैश डैश करके किया गया है पाए जाते हैं तो टोटल 23 जुड़े गुणसूत्र। नेक्स्ट, डैश डैश करके दिया गया है आनुवंशिक गुणों के वाहक हैं तो डीएनए है। अगला है, आनुवंशिकता के नियम किसने प्रतिपादित किए थे तो ग्रेगर मेंडल ने। और मेंडल के आनुवंशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है तो लैंगिक जनन पर। देखिए कितने ट्रेंड से क्वेश्चन को मेंशन किए ताकि कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपसे इस टॉपिक से मिस ना हो सके। पीडीएफ के लिए दोस्तों ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। चलते हम लोग सेकेंड पार्ट की ओर। बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान का सेकेंड पार्ट दोस्तों आपके सामने है। टॉपिक आपका पहला रखा गया पारिस्थितिकी यानी कि इकोलॉजी, सुपर टॉपिक है आपका, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। पारिस्थितिकी के अंतर्गत जीव तथा वातावरण के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अठारह सौ अड़सठ में रिटर ने किया था। नेक्स्ट पॉइंट है, पारिस्थितिकी के बारे में सर्वप्रथम विस्तृत जानकारी देने वाले वैज्ञानिक तो एर्नेस्ट हैकल हैं, इसलिए इन्हें फादर ऑफ इकोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, इकोलॉजी की इकाई को इकोसिस्टम कहा जाता है और इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम दोस्तों एजी टांसले ने किया था, हजारों बार पूछा गया, ध्यान देंगे। आगे बढ़िएगा। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों आपका, रेड डाटा बुक, समझ लेंगे इसको दोस्तों, जिसे लाल सूची भी कहते हैं। ये क्या है तो संकटग्रस्त पशुओं, पेड़ों इत्यादि का दोस्तों ये विस्तृत दस्तावेज है रेड डाटा बुक, हजारों बार पूछा गया होगा। अगला पॉइंट देखिएगा आप लोग, थोड़ा सा सीट अपने सामने लाते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट हमारा क्या है देखेंगे हम लोग दोस्तों, विश्व वेटलैंड दिवस मोस्ट बड़ा किस तिथि को मनाया जाता है तो दो फरवरी को। नेक्स्ट, भारत का पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था तो उन्नीस सौ छियासी में। पारिस्थितिकी की बात हुई दोस्तों तो इसको इन्वायरमेंट से जोड़ के आप दोस्तों पूरे बायो के आपके टॉपिक को जोड़ के और ज्योग्राफी को जोड़ के बहुत सारे ट्रेंड से बहुत सारे क्वेश्चन मेंशन किए गए हैं। हर क्वेश्चन को आप पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। नेक्स्ट, 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ हुआ था तो पेरिस फ्रांस में। नेक्स्ट, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है पाँच जून को। अगला है एनजीटी, ये भी आप लोग जान लीजिए का पूरा नाम क्या है तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है। और हम आपको करंट में बता चुके हैं कि ये एनजीटी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव है। नेक्स्ट, पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक हैं दोस्तों, तो जैविक घटक हैं और अजैविक घटक हैं। नेक्स्ट, किसी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह के बारे में कौन सी श्रृंखला सही है तो आप जानते हैं दोस्तों सबसे पहले उत्पादक आएगा, उसके बाद में उपभोक्ता आएगा और लास्ट में दोस्तों आपका घटक आएगा। आपका ये सुपर टॉपिक है, आगे बढ़िएगा।
अगला पॉइंट क्या दोस्तों, जब हम बकरी का मांस खाते हैं तो हम क्या है दोस्तों, द्वितीयक उपभोक्ता है। नेक्स्ट, पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो जैव भूरासायनिक चक्र कहा जाता है। नेक्स्ट, पारिस्थितिकी निम्न में से किनके बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है? तो जीव और वातावरण के बीच में। नेक्स्ट, मॉन्ट्रियल स्लेक यानी कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का लक्ष्य है ओजोन अवक्षय तत्वों को कम करना। वह एक खाद्य श्रृंखला में इनमें से किसकी आबादी सबसे अधिक होती है? तो सबसे ज़्यादा उत्पादक की होती है, उसके बाद में उससे कम उपभोक्ता की होती है और सबसे कम अपघटक की होती है। पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर है। बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग आगे, देखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन आपका जो लगाया गया है, पृथ्वी का सर्वाधिक बृहत पारिस्थितिकी तंत्र निम्न में से कौन सा है? तो जैवमंडल है। थोड़ा सा डीपली चलने लगे। नेक्स्ट, एक घास स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र के खाद्य श्रृंखला में विभिन्न घटकों का सही क्रम है। तो घास को सबसे पहले दोस्तों टिग्गा खाएगा, टिड्डा को दोस्तों मेढक खाएगा और मेढक को सर्प खाएगा। ये आपका फूड प्रोसेसिंग है। नेक्स्ट, सौर ऊर्जा यानी कि सोलर एनर्जी निम्न में से किससे प्राप्त होती है? तो सूर्य से। नेक्स्ट, पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को कहते हैं तो वायुमंडल कहा जाता है। अगला, शुष्क हवा में नाइट्रोजन की मात्रा होती है तो अठहत्तर प्रतिशत। अगला है, वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत किसका है? तो नाइट्रोजन का ही है। कितना है? अठहत्तर परसेंट। नेक्स्ट, हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक है वह है नाइट्रोजन। देखिए अलग अलग ट्रेंड से क्वेश्चंस को मेंशन कर दिया गया है। आगे बढ़िएगा। अगला क्या दोस्तों आपका, किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला था? तो सुंदर बहुगुणा के, सुंदरलाल बहुगुणा के। नेक्स्ट, खाद्य श्रृंखला को, को खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह होता है तो एक दिशा एक दिशा में चलता है। सबसे पहले उत्पादक आता है, आप जानते हो, उसको खाने वाले अपघटक, फिर दोस्त उपभोक्ता, फिर उसको बाद में अपघटक, तो एक दिशीय प्रक्रिया ये चलती रहती है। नेक्स्ट, परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है तो सूर्य का प्रकाश है। नेक्स्ट, हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का प्रतिशत है लगभग तो इक्कीस प्रतिशत है। नेक्स्ट, ओजोन परत सूर्य से आने वाली किन किरणों को रोकती है? तो पराबैंगनी किरणों को। और वायुमंडल में निन्यानवे प्रतिशत पर भाग पर किन दो गैसों का विस्तार है? तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, दोनों हम लोग समझ चुके हैं। अठहत्तर का कितना है नाइट्रोजन का? तो seventy eight point zero eight percent और नाइट्रोजन का दोस्तों इक्कीस प्रतिशत। आगे बढ़िएगा, अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्लियर में मिल जाएगी जानकारी। अगला है सीएनजी का पूरा नाम क्या है? Compressed natural gas. Next, वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस का प्रतिशत मात्रा है तो अठहत्तर पॉइंट जीरो परसेंट। नेक्स्ट, सीएनजी का ईंधन के रूप में किस में प्रयोग होता है? तो वाहनों एवं उद्योगों में। पारिस्थितिकी इन्वायरमेंट को जोड़ के दोस्तों इतना क्वेश्चन अगर आप अपडेट रखते हैं तो अलग अलग ट्रेंड से दोस्तों सारे क्वेश्चन आपके क्लियर रहेंगे। बढ़ेंगे हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला टॉपिक आपका क्या लगाया गया दोस्तों, देखेंगे हम लोग। टॉपिक है आपका दोस्तों विटामिन, मोस्ट वन आपका सुपर टॉपिक। आप जानते हैं दोस्तों विटामिन आपका सुपर टॉपिक हमेशा रहता ही है। मोस्ट वन सारी चीज़ें दोस्तों देखिए कैसे हमारे द्वारा मेंशन की गई, अच्छे से आप इसको रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। टॉपिक था हमारा विटामिन। एक क्वेश्चन यहाँ पे सबसे पहले लगा दिए, समझ लीजिएगा। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्सीफेरॉल होता है। जिसका क्वेश्चन लगा के दोस्तों इस सेट को यहाँ पे कवर किया गया है। अब आप क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन क्या है?
मछली के लीवर ऑयल में डैश डैश कर दिया गया है, प्रचुर मात्रा में होता है तो विटामिन डी है। नेक्स्ट, घाव को भरने में सहायक विटामिन है तो विटामिन सी है। नेक्स्ट, खट्टे फलों का एक समृद्ध स्रोत माना जाता है तो विटामिन सी है। अगला है कौन कौन से विटामिन जल में घुलनशील है तो विटामिन बी सी है। और कौन कौन से दोस्तों विटामिन वसा में घुलनशील है तो विटामिन ए डी ई के है। इसको आप पूरी तरह से क्लियर रखेंगे। अब इस सीट को आप अच्छे से रिवाइज कीजिए, जिसमें विटामिन के नाम नाम दोस्तों, उनके रासायनिक नाम और कौन सी विटामिन की कमी से कौन सा रोग हो सकता है ये भी पूरी तरह से मेंशन किया गया है। शुरू करते हैं। बात की जाए दोस्तों विटामिन ए की तो इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है। इसकी कमी से रतौंधी और संक्रमणों का खतरा जैसे रोग हो सकते हैं। फिर है दोस्तों विटामिन बी वन जिसका रासायनिक नाम थायमिन होता है, इसकी कमी से वेरी वेरी होता है। विटामिन बी टू की बात की जाए, इसका रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन होता है, इसकी कमी से कलोसिस होता है। Vitamin B three most important दोस्तों, विटामिन बी थ्री जिसका विटामिन बी फाइव जिसका रासायनिक नाम निकोटिनेमाइड होता है, इसकी कमी से पेलाग्रा होता है। अगला है विटामिन बी ट्वेल्व मोस्ट बना, इसका रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन होता है, इसकी कमी से प्रवासी अरक्तता होती है। नेक्स्ट है विटामिन सी जिसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, इसकी कमी से स्कर्वी और मसूड़े का फूलना। फिर है दोस्तों विटामिन डी जिसका रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल होता है, इसकी कमी से रिकेट्स होता है। क्या होता है? रिकेट्स होता है। सब कुछ पूरी तरह से आपको अपडेट रखने हैं। आगे बढ़िएगा, विटामिन ई है जिसका रासायनिक नाम टोकोफेरॉल होता है और इसकी कमी से दोस्तों जनन शक्ति का कम होना। और फिर है आपका विटामिन के जिसका रासायनिक नाम फिलोक्विनोन होता है, इसकी कमी से रक्त पर दोस्तों थक्का न बनना। आप जानते हैं डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। सब्सक्राइब करें आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला टॉपिक आपका क्या लगा है देखेंगे आप लोग। टॉपिक है ग्रंथि यानी ग्लैंड्स, सुपर टॉपिक है। क्वेश्चन आप एक एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कवर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है गाय और भैंस के थनों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? तो ऑक्सीटोसिन की। नेक्स्ट, थायरॉक्सिन क्या है दोस्तों? तो ये एक प्रकार का हार्मोन है। अगला, आपातकालीन स्थिति के दौरान कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? तो एड्रेनालिन है। नेक्स्ट, आयोडीन युक्त नमक उपयोगी होता है क्या है दोस्तों? क्योंकि यह थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण करता है। नेक्स्ट, आयोडीन मुक्त हार्मोन होता है दोस्तों तो थायरॉक्सिन होता है। नेक्स्ट, कौन सा हार्मोन रक्त शर्करा को बहुत कम होने से बचाता है? तो ग्लूकोजन है। और थायराइड ग्रंथि शरीर के किस भाग में उपस्थित होती है? तो गला में। मानव शरीर में इंसुलिन का उत्पादन कहाँ होता है? अग्नाशय में। और इंसुलिन द्वारा किस बीमारी का उपचार किया जाता है? तो मधुमेह का। और दोस्तों डैश डैश करके दिया गया है, ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है तो पिट्यूटरी ग्रंथि है। सब कुछ पूरी तरह से आपको कवर रखने हैं। आगे बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग। जीव विज्ञान का अगला टॉपिक दोस्तों आपके सामने है, देखेंगे आप लोग। टॉपिक है आपका दोस्तों प्रमुख आविष्कार एवं उनके आविष्कारक। मोस्ट टॉपिक से दोस्तों आपका जीव विज्ञान का जो चिकित्सा संबंधी खोज है दोस्तों आपका सुपर पॉइंट बनता है। डायरेक्टली यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनते रहते हैं। तो चलिए इसको आप लोग पूरी तरह से कवर कीजिए। टॉपिक आपका आया है प्रमुख आविष्कार एवं उनके आविष्कारक। अब एक तरफ दिया गया दोस्तों खोज एवं आविष्कार के नाम, दूसरी तरफ दिया गया है खोजकर्ता एवं आविष्कारक के नाम। पूरी तरह से आप कलेक्ट करेंगे। पहला दोस्तों रक्त परिवहन या रक्त संचरण, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसकी खोज विलियम हार्वे ने की थी।
नेक्स्ट है आपका इंसुलिन का टीका जिसकी खोज एफ वेटिंग ने की थी। फिर है दोस्तों हृदय परिवर्तन जिसकी खोज डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने की थी। अगला है हैजे का टीका जिसकी खोज रॉबर्ट कोच ने की थी और डीडीटी की खोज दोस्तों डॉक्टर पाल मोलर ने की थी। किसने? डॉक्टर पाल मोलर ने। आगे बढ़िएगा। अगला क्या है दोस्तों आपका बेरी बेरी की चिकित्सा जिसकी खोज आइजक मेन ने की थी। डीएनए की खोज जेम्स वाटसन तथा क्रिक ने की थी। जेनेटिक कोड की खोज हरगोविंद खुराना ने की थी। बैक्टीरिया की खोज ल्यूवेन हाक ने की थी। पेनिसिलिन की खोज सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। होम्योपैथी के जनक हैनीमैन माने जाते हैं। विटामिन की खोज दोस्तों फंक ने की थी। सब कुछ पूरी तरह से आपको कवर करना है दोस्तों। जीव विज्ञान को हम पूरी तरह से एक ही वीडियोस में आपको कंप्लीट दे रहे हैं। अगला दोस्तों विटामिन ए जिसकी खोज मैककोलन एवं एम डेविस ने की थी। अब इसमें देखिए विटामिन बी जिसकी खोज केवल मैककोलन ने की थी। विटामिन सी की खोज दोस्तों एफ होस्ट ने की थी। विटामिन डी की खोज मैककोलन ने की थी। चेचक का टीका जिसकी खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। टीबी की चिकित्सा की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़िएगा। क्या है दोस्तों हाइड्रोफोबिया की चिकित्सा जिसकी खोज लुई पाश्चर ने की थी। मलेरिया की चिकित्सा की खोज डॉक्टर रोनाल्ड रास ने की थी। पोलियो ड्राप की खोज एल्बर्ट सोबिन ने की थी। पोलियो का टीका की खोज जानी साल्क ने की थी। किडनी मशीन की खोज कोल्फ ने की थी। स्ट्रेप्टोमाइसिन की खोज सेलमन वाकसमैन ने की थी। विषाणु की खोज इवोनोस्की ने की थी। टेरामाइसिन की खोज दोस्तों फिनले ने की थी। किसने की थी? फिनले ने की थी। आगे बढ़िएगा। अगला क्या दोस्तों आपका बीसीजी का टीका जिसकी खोज ग्यूरेन कालमेट ने की थी। टाइफाइड के जीवाणु की खोज रोबर्थ ने की थी। कैंसर के जीन की खोज रॉबर्ट विनवर्ग ने की थी और ओपन हार्ट सर्जरी की खोज दोस्तों वाल्टन डिलेहल ने की थी। पूरी तरह से अपडेट रखेंगे। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर है। अगला टॉपिक देखेंगे क्या हमारा। देखिएगा दोस्तों टॉपिक क्या लगाया गया है, विषाणुओं द्वारा होने वाले प्रमुख रोग और प्रभावित अंग। आपका सुपर टॉपिक बनता है दोस्तों। बहुत सारे टेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप इसको अच्छे तरह से कवर कीजिएगा। इसमें हम तीन आपको दोस्तों चार कवर करवाने वाले हैं टॉपिक। एक विषाणुओं द्वारा होने वाले रोग, एक जीवाणुओं द्वारा, एक दोस्तों परजीवियों द्वारा। उसके बाद में कौन कौन से दोस्तों जंतुओं के काटने से, इससे पूछा जाता है सीसी मक्खी के काटने से कौन सा रोग होता है। सब कुछ पूरी तरह से कलेक्शन कर दिया गया है, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे डायरेक्टली आपको मिलेंगे दोस्तों पोलियो से शरीर का कौन सा अंग, चेचक से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं आप चार टॉपिक्स में दोस्तों पूरी तरह से क्लियर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। टॉपिक है हमारा विषाणुओं द्वारा होने वाले प्रमुख रोग और प्रभावित अंग। एक तरफ रोगों के नाम दिए गए हैं, अब प्रभावित अंग दिया गया है और उस विषाणुओं के नाम भी दे दिए गए हैं ताकि किसी भी ट्रेंड से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए आपसे मिस ना हो। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एड्स है दोस्तों, तो इससे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? वो प्रतिरक्षा प्रणाली है और इसके दोस्तों विषाणु का नाम एच आई वी है। डेंगू ज्वर की बात की जाए, इससे संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है। इसके दोस्तों विषाणु का नाम क्या है? आब्रो विषाणु। नेक्स्ट पोलियो से दोस्तों गला, रीढ़ और नाड़ी ये अंग प्रभावित होते हैं और इसके विषाणु का नाम एंट्रो विषाणु है। चेचक से दोस्तों संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है, इसके विषाणु का नाम वैरियोला विषाणु है। छोटी माता नामक रोग से भी संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है और इसके दोस्तों विषाणु का नाम वैरिसेला विषाणु है। आगे बढ़िएगा।
अगला आपका क्या है दोस्तों, खसरा। खसरा नामक रोग से भी संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है और इसके दोस्तों विषाणु का नाम पैरेक्समो विषाणु है। हेपेटाइटिस या पीलिया से दोस्तों यकृत प्रभावित होता है, इसके विषाणु का नाम हेपेटाइटिस ए बी सी डी या ई विषाणु है। रेबीज नामक रोग से तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है, इसके विषाणु का नाम रैब्डो विषाणु है। और हर्पीस नामक रोग से त्वचा प्रभावित होता है और इसके विषाणु का नाम हर्पीस विषाणु है। सब पूरी तरह से आपको कवर रखनी है। अब ये हो गया दोस्तों विषाणु द्वारा। अब चलिए जीवाणुओं द्वारा आप कवर कीजिए कि जीवाणुओं के द्वारा कौन कौन से रोग होते हैं, उनके प्रभावित अंग और उस जीवाणु के नाम अलग अलग तरह से दोस्तों। ऐसे भी क्वेश्चन कौन से रोग दोस्तों इसमें विषाणुओं से हुए, कौन से जीवाणुओं से, हर तरह से दोस्तों आप क्वेश्चन को चाहें यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं अगर आप इसको अच्छे से रिवाइज करते हैं। सब आपकी पीडीएफ में पूरी तरह से मेंशन है। तो टॉपिक हमारा आ गया है जीवाणुओं के द्वारा होने वाले प्रमुख रोग और प्रभावित अंग। सबसे पहले रोग के नाम है, फिर प्रभावित अंग, फिर जीवाणुओं के नाम। बात करें दोस्तों टिटनेस से तो तंत्रिका तंत्र प्रभावित होती है और इसके जीवाणुओं का नाम है दोस्तों क्लोस्ट्रीडियम टिटानी। हैजा नामक रोग से आंत प्रभावित होता है, इसके जीवाणु का नाम है उवियो कालेरी। टाइफाइड नामक रोग से आंत प्रभावित होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट साल्मोनेला टाइफी इसके जीवाणु का नाम है। क्षय यानी कि टीबी रोग से दोस्तों फेफड़ा प्रभावित होता है, इसके जीवाणु का नाम है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। डिप्थीरिया नामक रोग से श्वास नली प्रभावित होती है और इसके जीवाणु का नाम है दोस्तों कोरोनी बैक्टीरियम डिप्थीरी। प्लेग नामक रोग से फेफड़ा प्रभावित होता है, इसके जीवाणु का नाम है पास्चुरेला पेस्टिस या अर्सेनिया। सब कुछ पूरी तरह से आप कवर रखें। आगे बढ़िएगा। अगला क्या दोस्तों आपका काली खांसी जिससे श्वसन तंत्र प्रभावित होता है, इसका दोस्तों जीवाणु का नाम है बोर्डिटेला पेस्टिस। निमोनिया नामक रोग से फेफड़ा प्रभावित होता है, इसके जीवाणु का नाम है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। कुष्ठ रोग से दोस्तों तंत्रिका तंत्र त्वचा प्रभावित होती है, इसके जीवाणु का नाम माइकोबैक्टीरिया लेप्री है। गोनोरिया नामक रोग से मूत्रमार्ग प्रभावित होता है, इसके जीवाणु का नाम है निसोरिया गोनोरी। और सिफिलिस नामक रोग से जननांग प्रभावित होता है, इसके जीवाणु का नाम ट्रिपोनिया होता है। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। आगे बढ़िएगा। अगला क्या दोस्तों हमारा परजीवियों द्वारा होने वाले प्रमुख रोग, ये भी आपका सुपर टॉपिक है। इसके बाद में एक टॉपिक और आएगा दोस्तों अभी, जो सारी चीज़ों को पूरी तरह से क्लियर कर देगा। चलिए यहाँ पे रोगों के नाम देखिए, प्रभावित अंग और परजीवी का नाम। सबसे पहले मलेरिया नामक रोग से बात करें तो प्लीहा प्रभावित होता है, यकृत एवं आरबीसी, जबकि उसके दोस्तों परजीवियों का नाम प्लाज्मोडियम है। पायरिया नामक रोग से मसूड़े प्रभावित होते हैं और इसके परजीवी का नाम एंट अमीबा जिंजिवेलिस होता है। निद्रा नामक रोग से मस्तिष्क प्रभावित होता है, इसके दोस्तों परजीवी का नाम है ट्रिपेनोसोमा। आगे बढ़िएगा, पेचिस नामक रोग से आंत प्रभावित होती है और इसको दोस्तों परजीवी का नाम है एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। और काला आजार नामक रोग से अस्थिमज्जा प्रभावित होता है, इसके दोस्तों परजीवी का नाम है बालू मक्खी। पूरी तरह से आप कवर रखेंगे। आप देखिए दोस्तों ये आपका सुपर टॉपिक, इसको आप इसमें कवर कीजिए ताकि हर ट्रेन से आपके क्वेश्चंस कवर हो सकें। अब रोग फैलाने वाले कीट, यहाँ से भी डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं, आप लोग जानते हैं। सबसे पहले कीट के नाम है, फिर रोग के नाम। सबसे पहले घरेलू मक्खी, इसके काटने से कौन कौन से रोग होते हैं, तो हैजा होता है, अतिसार होता है, कुष्ठ रोग होता है, टीबी होता है, टाइफाइड होता है, दस्त भी होता है। मच्छर के काटने से मलेरिया होता है, डेंगू होता है, फीलपांव होता है। चूहा के काटने से प्लेग होता है, सीसी मक्खी के काटने से निद्रा रोग, सैंड फ्लाई यानी कि बालू मक्खी के काटने से काला आजार होता है। आगे बढ़िएगा।
अगला आपका खटमल, जिसके काटने से बुखार और कुष्ठ रोग होता है। जू के काटने से टेंच बुखार होता है। क्या होता है? टेंच बुखार होता है। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। आगे बढ़ेंगे हम लोग। बालाजी यानी कि दोस्तों जीव विज्ञान का लास्ट पार्ट आपके सामने है। क्वेश्चन एक रख के दोस्तों बहुत सारे वन लाइनर क्वेश्चंस को कवर किया गया है, देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया है, एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? करेक्ट आंसर का आयरन की कमी से, यानी कि वन लाइनर क्वेश्चंस को हम लोग पूरी तरह से कवर कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, टिक्का रोग से टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा मूंगफली से। Next, red rot most important रोग किस फसल से संबंधित है? तो गन्ना से है। अगला है, अंगूर लता किस फसल की प्रजाति है? तो टमाटर की। और कुफरी चमत्कार किस फसल की प्रमुख प्रजाति है? तो ये आलू की है। आगे बढ़िएगा, क्या दोस्तों भारत में सबसे ज्यादा उत्पादन किस फसल का होता है? तो धान का। नेक्स्ट, भारत में धान की सबसे अधिक खेती किस फसल किस राज्य में होती है? तो पश्चिम बंगाल में। अगला, गन्ना का लाल सड़न रोग किसके कारण होता है? तो ये फफूंदी के कारण होता है। किसके कारण होता है? फफूंदी के कारण होता है। आगे बढ़िएगा, अगला क्या दोस्तों आपका हाइड्रोपोनिक्स क्या है दोस्तों? तो बिना मृदा के पौधों की खेती है। नेक्स्ट, फूल गोभी यानी कॉलीफ्लावर का कौन सा भाग खाया जाता है? तो पुष्पक्रम है। नेक्स्ट, ट्रक फार्मिंग क्या है? तो व्यापारिक स्तर पर सब्जियों की खेती है। नेक्स्ट, पकने पर टमाटर का रंग किसकी उपस्थिति के कारण लाल हो जाता है? तो लाइकोपिन की। नेक्स्ट, नारियल का खाने योग्य भाग होता है वो भ्रूणपोष है। लीची फल का खाने योग्य भाग होता है वो एरिल है। नाशपाती यानी कि पियर का कौन सा भाग खाता है? गूदेदार पुष्पासन। और पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होती है? तो बीजों से। नेक्स्ट, कुनैन प्राप्त होता है सिनकोना की छाल से। सबको आप पूरी तरह से कवर रखने हैं। आगे बढ़िएगा, अगला क्या दोस्तों, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त होती है? तो छाल से। नेक्स्ट, तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है चीड़ से। अगला है, अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? फूल से। और पौधे के वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? तो पत्तियों से होती है। नेक्स्ट, प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? डार्विन ने। अगला, वंशागत के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? आनुवंशिकी। जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? डेमोग्राफी। और विकास का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो चार्ल्स डार्विन के द्वारा। नेक्स्ट, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुई पाश्चर ने। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने। मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तो तंत्रिका कोशिका। और डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? तो वाटसन तथा क्रिक ने। नेक्स्ट, जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? तो लैमार्क ने। अगला है, उत्परिवर्तन यानी कि म्यूटेशन के सिद्धांत के जन्मदाता थे तो वो डी व्रीज थे। कौन थे? डी व्रीज थे। सब कुछ आप पूरी तरह से कवर रखेंगे। आगे बढ़िएगा, क्या है क्वेश्चन? परवाल यानी कि कोरल्स क्या है? तो एक समुद्री जीव है। रेशम के कीड़े पालने को कहते हैं सेरिकल्चर। नेक्स्ट है, पित्त यानी कि बाइल कहाँ पर जमा होता है? पित्ताशय में। पेसमेकर का संबंध किससे? हृदय से है। और पेसमेकर का कार्य क्या है? दिल की धड़कन प्रारंभ करना। नेक्स्ट, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? किडनी में। रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन का परिवहन करना। मानव शरीर में लाल रक्त कण कहाँ निर्माण होता है? अस्थिमज्जा में। और सफेद रक्त कण यानी कि डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। आगे बढ़िएगा, अगला क्या दोस्तों आपका, कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? ए बी। कौन सा रक्त वह सर्वदाता है? तो ओ है। नेक्स्ट, सेरेब्रम किससे संबंधित है? मस्तिष्क से। और एलिसा परीक्षण किस रोग की पहचान के लिए की जाती है? तो एड्स की पहचान के लिए। किसकी पहचान के लिए? एड्स की पहचान के लिए। आगे बढ़िएगा, जीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? जोहानसन ने। आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तना है। हाइड्रोफोबिया रोग किससे उत्पन्न होता है? विषाणु से। नेक्स्ट, डायनासोर थे मैसोजोइक सरीसृप। एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? आयरन की कमी से। वायु प्रदूषण में सर्वाधिक हानिकारक गैस और कार्बन मोनोऑक्साइड है। और पीलिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यकृत है। सबको आपको पूरी तरह से दोस्तों अपडेट रखने हैं। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के हमारे टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.